हलो इस्टूडेंट आज हम बात करेंगी इंट्रोडक्शन और अप्रेटिंग प्रोसिजर आफ एश्पटल्स सॉफ्ट्वेर् हाइ पर्फॉर्मचे तिन लेयर क्रोमोटोग्राफी इसमें मिलेढंगि अज करने से पहले कौनव कौनिज से आपद्वी तह Have this आपन्ali सिस्ट न परेंने से इंप्लिक्ष्ट्र last निकिस्ट का है इससे ऐसे आभ advise rice करने का रेंद्वानियूसीस करने से ते linMAN活 तो उसके पहले आपको software में जाने के software जाने पर पर व सरी options आपको फिल करने पड़ते हैं कि आपको quantitative analysis करना है या फिर हापको पिर आपको जो है जो है कहां पर आपको मतलब आपशों करनी है और कहां पर आपको कौन सा option आपको चूज करना है, कौन सा development कैसे करना है, scanning कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें आपको पहले आल्रेडी फिल करनी होती है, तो आज हम बात करेंगे अपने normal main topic अपना, वो है introduction and operating procedure of HPTLC software, HPTLC अपनी instrument अगर आपके पास है, तो उन्हों इसमें Winket software होगा, और उसके चार पार्ट हम normally मान सकते हैं, कि पहला होगा, scanner होगा, दूसरा software, दूसरा applicator and TLC plate, normally software पार्ट जो होता है, बहुत important होता है, क्योंकि analysis, हम pre-analysis करने के बाद में, जब instrumentation भी आते हैं, तो सबसे पहले आपको software की पूरी जानकरी होनी आवश्याग है, अगर आपको software की पूरी जानकरी नहीं है, तो आप जो आपका sample बनाया, उसको instrument पे analyze नहीं कर सकते, क्योंकि software पे आपको command देने के बाद में ही, आपका instrument proper work करेगा, और proper analyze करके आपको result शो करेगा, तो आज हम बात करेंगे, HPTLC software पे, तो normally HPTLC पे कार्म करने से पहले आपके पास standard sample होगा, जो target molecules होते हैं, और दूसरा होता है, plant extract या medicine content होता है, या जिसको आपको analyze करना है, as a sample, तिसरा होता, TLC plate होती है, और mobile face होता है, तो normally हम instrumentation part की आज बात नहीं करेंगे, तो normally आप जब instrument को on करेंगे, तो आपके पास इसका screen दिखाए देगा, जिसपर की wincat software है, जो की normally आपको दिखाए दे रहा है, इसका icon यह है, wincat software, यहाँ पर आपको double click करना होगा, double click करने के बाद में आपको, normally एससे screen दिखाए देगी, जिसपर भी कई सारी options होगी, ऊपर जो आपके हैं, फाइल हो गया, instrument हो गया, run हो गया, administration हो गया, और जो राइट साइड में आपको options है, वो एजन आलाइस है, एस्टेशन रिफेस है, डेफिनिशन है, सेंपल एप्लिकेटर है, डेटेक्शन है, evaluation है, and calibration है, standard है, मैंने नॉर्मली एक सेंपल का अनलाइस किया है, जिसमें सेंपल भी लिया है, एक सेंपल ली, एक मेरा नॉर्मल, जिसको अनलाइस किया वो सेंपल है, तो मैं उसको रन करने के बाद में, जो डाटा है, उसके अनुसर आपको बता रहा हूँ कि सौफट वेर में, कैसे आपको कोई डाटा फीड करना होता है, कैसे फीड करते हैं, मैं पहले एनलाइस पार्ट में जाते हैं, आपके पास कहीं सारो प्स्षें और ओपन होगे, जिसमें होगा पहला definition होगा, और दूसरा होगा सेंपल एप्रिकेशन और तीसरा होगा डेवलपमेंट पोस्टा डेटेक्शन एंड डॉक्मेंटेशन एलेक्ट्रोनिक सिग्नेचर तो नॉर्मली आपको पहले ध्यान होना चाहिए कि क्या आपको अनलाइस करना आपको क्वांटिफाई करना है या क्वालि लिनोमेट जहां पर आप लिनोमेट 5 करेंगे जिसमें आप मशीन से जुड़ा होथा डारेक्टी कनेक्टेट होता है एक्जांपल आपको डिखाई दे रहा है लिनोमेट 5 ऐसा आपको अटोमेटिक मशीन होता है यूकि डारेक्टली स्पोर्ट को मर्क की आपके TLC प्लेट साथ में अटेश एक डिवाई होती है उदे करना होता है और किस रहूमेंट फर सकेंगे आंगी आपको आगे बताहिंगे ये इसके बात नीचे आपको देखया langब आपने लेंगे प्रोपर्टिस पर क्लिक करें गी तो पड़ूरी से क्लिक करने के बाद में आपके पास आएगा एक एक एसा स्क्रीन पर शोओ वहीं आपको यह आपकों डिस्क्रिप्शेन करें दर आपको प्लांट मेडिशिं कटेंट सी कॉंटेंट जो भी आपने 20 का फ्लेट सेंपल के आपको 14 फ्लेट लेना हुगा अगर आपको कम इस करने है तो आपको उसका लेंद्ध और हाइटब को कम लेना होगा मिन्स 10 बाइट लेना होगा तो नार्मली आपको बेंड वीत कितनी तक निया उसके लावा बेंड की जो बेंड पाज जो है एरिया है वह कितना रखना है वो सारा डिपेंट करता है तो नौर्मली हमें सपोज आपको यहाँ पर च्छ-पोट लगाने या सेमन इसके बाद में जितना भी डाटा है वो आपको यहां पर फीड करना होगा उसके बाद में आप जाते हैं सबसे ले आपी आपको इसमें राख जाते हैं नंबर उपसे नंबर और मेंस्थ आ तो पर लागा करने दो पहला सरेंज हो गया संदर का ऑलोगा दूसा आपका सेंपल स्जेट करना पड़ेगा आपको सेंघ करना पड़ेगा चार अब करना क्लादाब यहां पर आपका सेंडरी सेंडरन कितने हैं मतलब क्या छारा है इसके यहां पर एक फिल करना है इसके बाद में केलिब्रेशन मोड आपको अलग-अलग कंसंट्रेशन के अमांट पर फ्रेक्शन के आपको यहां पर इसपोर्ट लगाने के लिए आपको यहां पर चूज करना होगा आपको क्वालीटाटिव अलग करना है तो आपको सिंग्ल कालिब्रेशन बोड में सिंगल लेवल क्रन करना होगा अाप आपको मैंने यहां पर स्थ Susp trasya के जो अपके इसिस सपोर्ट अक्यार चिया है यह तो किया है 5 तो यहां पर आपको number of standard level आपको फिल करना होगा 5, आपको peak height के according evaluation data चाहिए, peak area के according, यह आपको चूज करना होगा, normally peak area के according करते हैं, मैंने आपर दोनों select किये हैं, peak height and peak area, और जो multi level, जो standard fraction किये हैं, मैंने, वो किये हैं, amount for fraction के according, इसके बाद में आते हैं, आप सेंपल के अंदर, नीचे आपको दि data fill करना होगा, by root आपको data fill करने के बाद में ही आपका process चालों होगा, instrumentation का, आपने एक sample बना लिए, एक standard बना लिए, या आपको यह data पर अल्रेडी आपको सकते हैं आपको requirement और दूसा होता है सैंपल का नम मेंने दिया है 20 में लिखा जाएगा इसंड़ करके आगे जाएगे आपको स्देंड़ें इस इसमें पांच इस्पोर्ड लगा इंट लेकर और चाहरें आपको आएगा इसमें 9 gram 1 mm एंदर यूनिट्स होती है अगर मैंने जी स्पोर्ट लगाए हैं है जी स्पोर्ट अपलाइक हैं जो ती एल ब्लेट पे वह किया है 200 ने नग्राम का 400 ने नोग्राम का एंद 500 एंद 125 उस परकार मैं तो हम क्वंटिफाई कर लेंगे तो अभी आपको के लीनियेटी कारूब बनाने के लिए आपको इस्टेंडर के फ्रेक्शन करने पड़ेंगे तो आप पांस भी ले सकते हैं एक आइसे गाइडलाइन के अकोडिंग पांस से ज्यादा लेना अच्छा रहाता है पर नॉर्मली में पांस लेके चल रहा हूँ कि अभी बात करें कि अले सॉफ्ट्वेर में डाटा फीडिंग की तो नॉर्मली आप सेमन या एट स्टेंडर लेके चलिए तो टूंडेट से लेकर किया है या हंडडेड नैनो ग्राम से लेकर क्या वन थाउजन नैनो ग्राम तक माइक्रोग अब आगे चलते हैं शेंपल एप्लेकर आपको नहीं देनी है इसके अंदर एप्लिकेशन वोल्यूम में यहां आपको 2 ml रखना है और आपका सॉलवेंट सिस्टम गया है एसी तोन है मेथनौल आपको फिल करना होता है इसके बाद में आते हैं सेक्वेंस में सेक्वेंस के अंदर आपको नॉर्मल यह ऐसा इसक्रीन अपलाई करने में सापने пять तो होगै और तूस पर मैंने अपले है क्या तो मेने है गया है आपकी यू उनीट से आपकी से medida से पूजिचन आपको चैन्ज करते हैं कि नुर्मर्मल्टी चैन्ज कर सकते हैं। एया पीख स्प्लिटिंग हो तो आप बैंड़िए को सब्सक्राइए, जो प्लिएच के सबने चैन्ज करते हैं। यहां से एक्स और य डिरेक्शन से तो इससे आपको इससे आपको नॉर्मली आपको नॉर्मली यह डिफॉल्ट सेटिंग में 15 फिफ्टीन ट्वंटीएट यहां पर फिक्स रहता है बागे आप नॉर्मली आप अगर कोई आप मोबाइल फेस रन करने में अगर आपको डिफि यह important है application volume मैंने जो standard का है 2 micron अप्लाई किया यहां पर second जो अब फॉर्म प्लाई किया थर्ड स्पोर्ट में 6 micron का 4th स्पोर्ट में 8 micron का और 5th and 6th minute 6th minute 10 micron का और 7th minute 15 micron का अप्लाई किया means 2 micron में 200 ng यहां पर अप्लाई हो रहा है 4 micron means 400 ng अप्लाई हो रहा है 6 का मतल मीम्स है आपर 6 micron में मेरा जो जो amount है standard का जो टार्ड मोलीकृल है मेरा standard का जो है वह जो अप्लाई हो रहा है 6 micron में 600 ng वहां अप्लाई हो रहा है इसका means यह है आपको एसको बहुत ध्यान से करना है ध्यान से apply करना है कि आपको कितने amount में कितना कितने माइकलोटर में कितना आमाउंट आपकी अपलाई किया जा रहा है यह आपको आल्ड डरी केल्कूलेशन करना होगा उसके बाद मिल्या चाहिता है मैंने सेवन सपोर्ट लॉंटेशन लगाएं सब्सक्राइब कि Ton फाय सेंपल अप्लाई किया उसके बाद में audio कंडिशन पे जना है क्लिक करना के बाद में यह हमारे वह आको इसे दिखाया रहे है यह आपको आपको फिर लींच सेवी दिखायाrev में अपको द्राइंब आपको विसके बाद में अदर रखे इसको रन करना है रन होना चाहिए आपको 75% TLC प्लेट में मोबाइल फेस रन होना चाहिए नॉर्मली आप जानते हैं रन होने के बाद में स्पोर्ट में जो टार्गेट मोलीकुल से रन होगा उपर उसका आर्ए फेल अगयाद कर पाएंगे वह उसके अकौरण से अक्वांटीफाय करना है है ड्रैकरने के बाद में आपको ड्रैक्शन में आना है देक्शन इस प्लेक्शन के इंदर आपको सबसे पहले जी स्क्रीन यहां पर आपका solvent front position मैंने बताया आपको 75% तक रन करना है मिन्स 75 mm तक आपको रन करना है यहां पर आपका जो भी 75 mm हो गया या 80 mm मिनिमम आपको 75 mm तक रन करना होता है अगर 85 भी हो जाता है तो कोई दिकत नहीं है तो आपको 80 और 85 यहां पर mention करना है mention करने के बाद में अगले जाएंगे सेक्वेंस में जाने के बाद में आपको मिलेगा इसकी जहां पर आपको स्के बाद में आपना अब्स और और इसको तो अचिरिफ करता है तो इसको श्कलीज में करता है विँरजुयान देना होगा अपको तो करना होगा मैंने यहांप 264 also just a set घुरींगस्तम पिसको इसको स्कौनिंग करना है मैंको तो यहांप 264 आप 380 कर सकते हैं 752 कछ सकते हैं दॉस इमार्ट में कर सकते हैं तो आपका करना होता है उसके बाद में आते हैं आप fans in Canada this और let us can करेंगे तो आपको यह करने के बाद में को यह करने के बाद का राटमा और अपना होगा तो अलगार का व्शा district और अभाने के बाद में ऍज़िस आपस्टा मिलेंगी इवलिशन के अंदर आपको Tracks मिलेंगी जैसा आपने a Ben 15 मिलेगा तो सह ostracalite सरटेक्टा मिलेगा यह अफ्न 20 मिलेगा ट्रेक में उस्टेंट का 2021 जो शाहर घ्र में आपको को जो इसको आपको जो दो लाइन से इसको आपको पीग को सहब करना वहाँ थाल कि यिक अरर शीलmy 1.94 आपको आपको मिलेंगी तो आपको यह देखना होगा 5 तक आपका जो पीक है जो डिस्प्ले है वह ऐसा होना चाहिए और इसके बाद में आप 6 और 7 पर जाएंगी आपको इसी रेंज में आपको आपको पीक अगर मिलता है तो आपको यह पीक मिलता है तो आपको इस पीक को सब्सक्राइब करने के बाद में आप आएंगी एवलेशन क्वांटिटि के अंदर है इक है शाघ्ट के सबस्कंद्र में इसमें आपको ऐसाइस स्क्रीन दिखाए देगा तो इस टेंडर का जोगा वे सकैनि किया है उसके बाद में आपका या इकन का है एसे सबसेंट असलमेंट है एस मन में पर पिक हो ता आप काफी मिलेंगे एक पृट के आप इसको परने के बाद में अस्को इह सबस्क्रानी यह पास आइडर्म करेंगे और DC केलिपरेशuhan आप यहां पर आपको दिखाई देगा और सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद में सब्सक्राइब करने के बाद में सबसे पहले सब्सक्राइब आपका पूरा डाटा डाटा आपने फिल किया इसको इस्टिमेंटेशन साथ साथ में चल रहा है इसमें तो आपको आपको सबसे पहले देखना होगा कि जो ट्रेक बन है उसका और फेली पॉइंट नाएं मिला है और आपका सब्सक्राइब के अंदर है वह स्टेंडर का जो ट और जो हमने 10 माइक लुटर अपलाई किया है सेंपल का उसका 2791 है मिन्स इसके अंदर 284,649 नेनोग्राम आपका प्रेजेंट है यहां पर आपको इसका कौन्टिफिकीशन मिलता है यह 10 माइक लुटर में आपको अपलाई किया तो 284 नेनोग्राम आपको कंटेंट मिला और यह फर्स्ट चैस्पाइब्या फिफन पर्ड आपको थाड अश्वोको यहsecond अए रे doğru कि टिए रे इसे बीजा अपकी ट्रेत कि वह पतर होंगे और जो ग्रीन और समीन ग्राफ को आपको वह आपके मिलेंगी सेंपल के तो आपको दो मैंने सेंपल के दो स्पोर्ट अप्लाई किया है दो ट्रेक लगाए थे तो इसमें पहला है टेन नैनोग्राम का टेन माइक्लोटर का सोरी और दूतरा है आपका 15 नैनोग्राम का तो 10 नोग्राम के अंदर जो क्वांटिफाई हुआ है वो नॉर्मली 284 नैनोग दिलो के सकते हैं तो नॉर्मली आज आपको बताया मैंने कि इसके अंदर कौन-कौन सा लाइन साहिं वहुत पाइट ऐस्के बहुत इंप्टेंट पार्ट हैsection शॉप्यत का नेनो ग्राम का कितना ग्वांटिफाई करना तो कितनी रेंज लेकर चलिए में को 5 ट्रैक लगाने 5 सपोट लगाने 7 ग्रत लगाने 10 इस पोट लगाने और सेंपल के कितने सपोर्ट अप्लाइक करने फर्दर किस वाव लेंद अगर मिलता है तो मेंसा आपका टार्गेट मोलीकुल्स आपका सेंपल में प्रजेंट है और अगर नहीं मिलता है तो आपका टार्गेट मोलीकुल्स आपका सेंपल में प्रजेंट नहीं है तो नॉर्मली आपको जो ग्राफ एडिया जी लिनियर गर्व आ रहा है अगर आप इसको एलोडी और लोक्यों आप क्वांटिफाइब कर सकते हैं इसका रिग्रेशन पॉंट नाइन फाइफ आया है और एज़्टी पॉंटिफाइब सिखता है एज रिसर्च परपस के अकुडिंग आपको यह डाटा रिक्वाइर होता है लीनियर कर रिक्वाइर होता है साथ ले सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही आज मैंने बताया कि कैसे मतलब सौफ्टेयर के अंदर डाटा फीड करते हैं कैसा आप कैसे आप उसको एनलाइस करेंगी एनलाइस करने से पहले आपको कौन-कौन से डाटा है कि रिक्वाइर होती है तो यह इंपोर्टन्ट है तो आज की वीडियो में इतना ही प्लीज लाइक करेंड शेयर करें मैं चैनल एस रिसेर्च थेंक्यू ओकी